हेलो बच्चों, सो आज का हमारा टॉपिक है potassium dichromate K2Cr2O7। So this is in continuation with the video of potassium permanganate. उसमें भी हमने जो preparation है पोटेशियम परमैंगनेट की, उसकी प्रॉपर्टीज क्या है, oxidising एक्शंस क्या है उसके, इसके अलावा जो उसके रिलेटेड प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन है वो सभी चीजें हमने इसमें देखी थी। आज हम पढ़ेंगे उसी के रिलेटेड जो दूसरा टॉपिक है that is potassium dichromate. इसमें भी हम सेम चीजें टॉपिक कवर करेंगे, preparation कवर करेंगे, उसकी प्रॉपर्टी कवर करेंगे और इसके अलावा जो k2Cr2O7 है उससे रिलेटेड जो प्रीवियस ईयर्स में क्वेश्चन आ रखे हैं वो क्वेश्चंस क्या क्या हैं वो सब चीजें हम इसमें देखेंगे। तो चलो बच्चों, अपने रंग बिरंगे पेन और गोरे पन्ने वाली कॉपी निकाल लो और स्टार्ट करते हैं लिखना। So first topic is the preparation of K2Cr2O7। तो इसमें जो preparation है k2Cr2O7 की, it is prepared from the chromite ore. जो क्रोमाइट ओर है ये हमें जमीन से निकाला हुआ मिलता है। ये फॉर्मूला क्या होता है इसका, FeOCr2O3, ये होता है इसका फॉर्मूला। इसको आप इस तरह से भी लिख सकते हो, दोनों में से कोई सा भी यूज कर लेना। सो क्रोमाइट ओर से इसका preparation होता है। Preparation के इसके तीन स्टेप्स हैं। जो preparation के स्टेप्स हैं बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप स्कूल एग्जाम में इसको लिख रहे हो तो बैलेंसिंग रिक्वायर्ड है, और अगर स्कूल एग्जाम में आप नहीं लिख रहे हो तो बैलेंसिंग कोई जरूरत नहीं है उसकी। आप सिंपली उसे किससे क्या बनता है जस्ट ये याद रखना है, ठीक है। तो सबसे पहला स्टेप जो इसका preparation का है, first is the preparation of sodium chromate. तो जो ओर होता है हमारे पास, क्या करते हैं, मट्टी से जब निकलेगा वो, जमीन से निकलेगा तो कैसा होता है वो, एकदम हार्ड, पहाड़ पहाड़ से ओर होंगे। तो क्या करेंगे, उसे क्रश करके फाइनली पाउडर कर लेंगे ताकि वो reaction में जा सके। तो पहला स्टेप क्या होता है, the ore is finally powdered and mixed with sodium carbonate. पहले स्टेप में क्या करते हैं, सोडियम कार्बोनेट से मिला के उसे रोस्ट करते हैं, मींस ऑक्सीजन की प्रेजेंस में उसका reaction करते हैं। तो हमारे पास क्रोमाइट ओर था, क्रोमाइट ओर को हमने ट्रीट किया सोडियम कार्बोनेट के साथ इन प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन। तो उससे बनता क्या है, उससे बनता है हमारे पास sodium chromate with the release of the CO2 gas. So इसमें जो मेन मेन पॉइंट्स है वो क्या याद रखने हैं। एक तो क्रोमाइट ओर को हम ट्रीट करते हैं किसके साथ में, that is sodium chromate, sodium carbonate के साथ में ट्रीट करते हैं। और सोडियम कार्बोनेट के साथ ट्रीट करने पे बनता क्या है, एक येलो कलर का कंपाउंड बनता है जिसका नाम होता है सोडियम क्रोमेट, ठीक है। ये येलो वाला दिख नहीं रहा है, एक दूसरा कलर का पेन ले लेते हैं फिर। एक येलो कलर का हमारे पास कंपाउंड बन जाता है, that is sodium chromate. इसके अलावा CO2 भी रिलीज होता है। तो ये बातें आपको ध्यान रखनी है। तो this is the first step. जो सेकंड स्टेप है वो है conversion of sodium chromate to sodium dichromate. जो सोडियम क्रोमेट है उसको किसमें कन्वर्ट करेंगे, सोडियम dichromate में, ठीक है। और इसके लिए हम यूज करेंगे एक एसिड का, और एसिड जो होगा वो हम इसमें यूज करेंगे H2SO4।
HCl का यूज हम इसमें नहीं कर सकते हैं, क्यों? क्योंकि HCl जो है वो Cl minus की फॉर्म में होगा और Cl minus जो है वो Cl2 में चला जाएगा, क्योंकि जो K2Cr2O7 है वो एक स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। तो जब स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है तो क्या करेगा, क्लोराइड को क्लोरीन गैस में वो ऑक्सीडाइज कर देगा। तो इसीलिए हम यहाँ पर HCl का यूज नहीं करेंगे, हम यहाँ पर यूज करेंगे H2SO4 का। सो दूसरा स्टेप क्या है, the yellow colour of the sodium chromate is filtered and treated with sulphuric acid. जो येलो कलर सोडियम क्रोमेट है, येलो कलर सोडियम क्रोमेट को हम क्या करते हैं, फिल्टर कर लेते हैं और उसे ट्रीट किया जाता है सल्फ्रिक एसिड के साथ। तो उसमें क्या होता है, ऑरेंज कलर का सोडियम dichromate बन जाता है। ठीक है, हमारे पास सोडियम क्रोमेट था, किस कलर का था ये, येलो कलर का था, उसको हमने ट्रीट किया सल्फ्रिक एसिड के साथ। ट्रीट करने पे क्या बन गया, ऑरेंज कलर का सोडियम dichromate बन गया। कलर चेंज बहुत इंपॉर्टेंट है। Potassium dichromate में जो कलर चेंजेस है, जहां पर भी कलर आएगा वो बहुत इंपॉर्टेंट है। कलर से कई बार क्वेश्चन आ रखे हैं, आप देखोगे आगे कि कलर से कैसे कैसे क्वेश्चन आए हुए हैं। तो जो सेकंड स्टेप में येलो कलर है, येलो कलर किसमें कन्वर्ट हो जाता है, ऑरेंज कलर में कन्वर्ट हो जाता है with the formation of the Na2SO4। ये Na2SO4 water के साथ मिलके क्या करता है, क्रिस्टलाइज हो जाता है। जब क्रिस्टलाइज हो गया तो मेरे पास ये सॉल्यूशन था, सॉल्यूशन में से जो सोडियम सल्फेट था, सोडियम सल्फेट क्या हो गया, क्रिस्टलाइज होकर नीचे बैठ गया। ऊपर क्या बचा, ऊपर बचा सॉल्यूशन, और सॉल्यूशन में क्या है, सॉल्यूशन में है सोडियम dichromate. फिर हमने इसको छान लिया, छानने के बाद हमारे पास क्या बच गया, छानने के बाद हमारे पास सिर्फ सोडियम dichromate बचा और जो क्रिस्टल था उसको हमने निकाल के अलग कर दिया। अब ये जो सॉल्यूशन है, जिस सॉल्यूशन में सिर्फ सोडियम dichromate है, उस सॉल्यूशन को हम फर्दर प्रोसेस के लिए ले जाएंगे। थर्ड स्टेप क्या होता है, the sodium dichromate is treated with KCl। तो हमारे पास जो सोडियम dichromate था, सोडियम dichromate जिसका कलर था ऑरेंज, इसको हमने ट्रीट किया KCl के साथ। KCl के साथ ट्रीट करने पे क्या हुआ, जो potassium dichromate है ये उसमें कन्वर्ट हो गया, क्या बन गया हमारे पास, फाइनल प्रोडक्ट potassium dichromate. और जो potassium dichromate है इसका कलर भी कैसा होता है, ऑरेंज कलर का होता है। इसमें एक बात ध्यान कर रखनी है कि जो सोडियम dichromate है ये डीलिक्विसेंट होता है, मींस पानी के साथ अगर हम एफिनिटी देखें कि पानी के साथ ज्यादा स्ट्रांगली रिएक्शन किसका होता है या पानी से ज्यादा प्यार कौन करता है, तो जो सोडियम dichromate है इट इज मोर अफेक्शन या it has more affection with the water. तो क्या करेगा, ये पानी को एब्जॉर्ब कर लेगा। तो जो पानी को एब्जॉर्ब कर लेगा उस प्रॉपर्टी को क्या कहा जाता है, डीलिक्विसेंट प्रॉपर्टी कहा जाता है। तो जब ये पानी को एब्जॉर्ब कर लेगा तो कैसा रहेगा, ये सॉल्यूशन फॉर्म में रहता है और ये क्या होता है, ये क्रिस्टल फॉर्म में बाहर चला आता है।
ठीक है, तो जब भी अलग किया जाता है सोडियम dichromate को potassium dichromate से, तो क्रिस्टल्स किसके बनते हैं? यस, क्रिस्टल बनते हैं हमारे पास potassium dichromate के। सोडियम dichromate जो है वो एक्वस सॉल्यूशन में होता है, क्योंकि पानी से इसको बहुत प्यार होता है, तो जहाँ भी जाएगा पानी को एब्जॉर्ब कर लेगा। इसी प्रॉपर्टी के कारण जो सोडियम dichromate है, it is not used in volumetric analysis. ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि सोडियम dichromate पानी को एब्जॉर्ब कर लेता है, इसीलिए इसको वॉल्यूमेट्रिक एनालिसिस में यूज नहीं किया जाता है, क्योंकि वॉल्यूमेट्रिक एनालिसिस में हम कंसेंट्रेशन निकालना चाहते हैं। अब पता चला कि इसने पानी एब्जॉर्ब कर लिया तो सारी कंसेंट्रेशन ही बिगड़ जाएगी, इसीलिए हम ऐसी चीज का यूज करेंगे जो कि पानी एब्जॉर्ब ना करे, और वो कौन होता है? Yes, it is potassium dichromate. तो जब भी आपने अपने स्कूल एग्जाम में प्रैक्टिकल में एक्सपेरिमेंट किया होगा, उस केस में हमेशा जो हम यूज करते हैं, we use the potassium dichromate, not the sodium dichromate. ठीक है, तो ये प्रॉपर्टी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखना। सो ये इसके तीन स्टेप्स हैं। पहला स्टेप में क्या किया हमने, जो क्रोमाइट ओर था, क्रोमाइट ओर को हमने कन्वर्ट कर दिया क्रोमेट में। फिर जो क्रोमेट था उसको हमने सल्फ्रिक एसिड से ट्रीट करके dichromate में कन्वर्ट कर दिया। फिर जो सोडियम dichromate था उसको हमने कन्वर्ट कर दिया potassium dichromate में। तो इसके तीन स्टेप्स हैं, तीनों स्टेप में विद बैलेंसिंग आपको याद रखना है, स्कूल एग्जाम में हो तो, वरना सिंपल याद रखते हैं किससे क्या बनता है, किससे क्या बनता है। ठीक है, बैलेंसिंग के लिए बहुत सिंपल सा है, इसको आप बैलेंसिंग को याद करके ही जाना, क्योंकि स्कूल में बैलेंस करने लगोगे आप तो बैलेंस होगा ही नहीं। देखो जो पहला स्टेप है, पहले स्टेप के लिए क्या याद रखना है, 487 और यहाँ पर 828। ठीक है, लाइन से इसको लिखना है 487 828, सिंपल फिट हो जाएगा, बैलेंस हो जाएगा। दूसरा स्टेप तो बहुत सिंपल है, अपना बैलेंस हो जाएगा। थर्ड स्टेप भी बहुत सिंपल है, अपना बैलेंस हो जाएगा। तो दिक्कत कहाँ आती है, पहले स्टेप की बैलेंसिंग में ही आती है। तो एक नंबर याद रख लेते हैं, रिएक्टेंट साइड में 487 और प्रोडक्ट साइड में 828। तो this is about the preparation of potassium dichromate. अब देखो सबसे इंपॉर्टेंट इसमें यह है कि जो potassium dichromate है, क्रोमेट के बहुत सारे सॉल्ट आते हैं और उन सॉल्ट के कलर क्या क्या होते हैं वो सारे इंपॉर्टेंट है, उससे रिलेटेड कई बार क्वेश्चन आए हुए हैं। तो सारे सॉल्ट के जो कलर हैं वो हमें लर्न करने हैं, सब आप कॉपी में लिख लेना। सो, पहला कंपाउंड है हमारे पास dichromate आयन, नाम क्या है इसका, dichromate. Dichromate का कलर कैसा होता है, ऑरेंज होता है। Second one is it is chromate, और जो क्रोमेट है, क्रोमेट का कलर होता है येलो। इसके अलावा जो सी आर थ्री प्लस होता है ये ग्रीन कलर का होता है। C R O three chromic oxide red colour का होता है। सी आर ओ फाइव इसका कलर याद रखना है डीप ब्लू कलर, और ये बटरफ्लाई लाइक स्ट्रक्चर होता है इसका, बटरफ्लाई लाइक स्ट्रक्चर इस तरह से बनता है।
रिडॉक्स में आपने इसको बनाया होगा। This is C R O five और यहाँ पर जो ऑक्सीडेशन नंबर आता है क्रोमियम का, इट इज प्लस सिक्स। इसके अलावा C R O two C L two, that is chromyl chloride. Chromyl chloride जो है वो रेडिश ब्राउन कलर का होता है। तो ये सारे जो कलर्स हैं, ये सारे कलर हमें याद रखने हैं। C R two O seven two minus orange colour का, C R O four two minus yellow colour, C R three plus green colour, C R O three red colour, C R O five deep blue, this is five, C R O five, and C R O two C L two chromyl chloride, ये रेडिश ब्राउन कलर का होता है। तो ये सब हमारे पास हो गए colours of the chromium ions और the salt of the chromium. Next आता है इफेक्ट ऑफ हीट, कि अगर हमारे पास potassium dichromate है और potassium dichromate को अगर हम हीट करें तो हीट करने के बाद क्या होगा। तो देखो potassium dichromate है, potassium dichromate को हमने हीट किया तो हीट करने के बाद क्रोमेट आयन में ब्रेक हो गया और ऑक्सीजन गैस इवॉल्व हो गई। ठीक है, तो ये आपको क्वेश्चन इस प्रकार से आ सकता है, ये आपको नहीं दिया जाएगा, इस तरह से करके दे दिया जाएगा। नेक्स्ट टॉपिक आता है effect of pH. This is very important. जो हमारे पास पोटेशियम, potassium dichromate है, इसका जो कलर है it depends on the pH. PH change होने के साथ इसका जो कलर है, कलर ऑल्सो चेंजेस, और वो कलर किसमें किसमें क्या क्या चेंज होता है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो देखो जो हमारे पास डाइक्रोमेट आयन है, डाइक्रोमेट आयन का जो कलर है पता ही है हमें, डाइक्रोमेट आयन जो है वो ऑरेंज कलर का होता है, और जो क्रोमेट आयन है, chromate ion is of yellow colour. तो अगर हम डाइक्रोमेट में बेस ऐड करें तो बेस ऐड करने पे जो कलर है वो किस तरफ चला जाएगा, येलो की तरफ चला जाएगा। क्योंकि जब हम पीएच बढ़ाते हैं तो पीएच बढ़ाने पे जो क्रोमेट है, डाइक्रोमेट है, dichromate changes to chromate ion. इसके अलावा अगर हम पीएच घटाते हैं, इसका मतलब अगर हम एसिड डालेंगे तो एसिड डालने पे जो येलो कलर है it turns to orange colour. क्यों? क्योंकि उस केस में जो क्रोमेट आयन है, chromate ion is converting to the dichromate ion. ठीक है, तो this is the effect of pH. अगर हम इसे सिंगल सिंगल लिखें तो जो हमारे पास डाइक्रोमेट आयन है, डाइक्रोमेट आयन में अगर हम बेस डालेंगे तो बेस डालने पे it get converted to chromate ion, और जो सॉल्यूशन का कलर है it changes from orange to yellow colour. ठीक है, बाकी बैलेंसिंग आप कर ही सकते हो एसिडिक मीडियम में, इसको आप सिंपली बैलेंस कर लो, बैलेंस हो जाएगा ये। अब देखो बैलेंसिंग कैसे होगी, सिंपल बेसिक मीडियम के जो बैलेंसिंग के रूल्स हैं वो इसमें लगेंगे। देखो इधर दो क्रोमियम है, और यहाँ पर एक क्रोमियम है, तो सिंपली क्या करो, यहाँ टू लगा लो, क्रोमियम बैलेंस। ऑक्सीजन देखो यहाँ पर टू फोर जा एट, एट ऑक्सीजन हो गए, यहाँ पर सेवन ऑक्सीजन है। तो बेसिक मीडियम में क्या करते हैं, रिच साइड में जितने ऑक्सीजन कम है उतने वाटर मॉलिक्यूल ऐड कर दो। तो कितने ऑक्सीजन का डिफरेंस था, एक ऑक्सीजन का डिफरेंस था, तो एक वाटर मॉलिक्यूल ऐड कर दिया और इस तरफ टू ओ एच ऐड कर दिया। अब देखो इतना करते के साथ ही जो सारी रिएक्शन वो बैलेंस हो गई है। दो क्रोमियम, दो क्रोमियम, सेवन ऑक्सीजन और यहां से टू ऑक्सीजन, तो टोटल नाइन ऑक्सीजन है। फोर टू एट, एट ऑक्सीजन यहां से, एक ऑक्सीजन यहां से, नाइन ऑक्सीजन, टू हाइड्रोजन और यहां से टू हाइड्रोजन। तो this is balance reaction. Charge balance करेंगे तो टू माइनस और टू माइनस, टोटल इधर फोर माइनस है। यहां पर देखो आप टू टू जा फोर, तो फोर माइनस यहां पर भी है, तो रिएक्शन बैलेंस हो गई है ये बेसिक मीडियम में। अगर हम यही दूसरा एसिडिक मीडियम में देख लें तो एसिडिक मीडियम में क्या हो रहा था, जो क्रोमेट आयन है, chromate ion is converted to dichromate ion, तो जो C R O four two minus है, it get converted to C R two O seven two minus. फिर से वही सिंपल एसिडिक मीडियम में बैलेंसिंग रूल्स क्या होते हैं, देखो पहले तो सिंपली बैलेंस कर लो, इधर टू लगा लो, दो क्रोमियम हो गए यहाँ, यहाँ पर भी दो क्रोमियम, ऑक्सीजन यहाँ पर आठ हो गए, यहाँ पर सात ही ऑक्सीजन है। तो डेफिशिएंट साइड में क्या करते हैं, एक वाटर मॉलिक्यूल लगा देते हैं और इसके दूसरी तरफ टू एच प्लस लगा देते हैं। इतना करते के साथ ही बैलेंस हो गया, दो क्रोमियम, दो क्रोमियम, इधर सात और एक आठ ऑक्सीजन, इधर भी आठ ऑक्सीजन, दो हाइड्रोजन और यहां पर भी दो हाइड्रोजन, बैलेंस हो गया सारा। चार्ज देखें तो टू टू जा फोर, इधर फोर का माइनस है और ये टू का प्लस है, तो टोटल जो चार्ज हो गया कितना हो गया, माइनस टू का हो गया। यहाँ पर माइनस टू का चार्ज ऑलरेडी है, ठीक है। तो बैलेंसिंग होगी, तो बैलेंसिंग कुछ खास ज्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं। मेन जो इंपॉर्टेंट चीज है वो याद रखना है आपको, that is the colour change on changing the pH of the solution. अब क्वेश्चन ये आता है कि वो कौन सा पीएच होगा जहां पर क्रोमेट और डाइक्रोमेट दोनों टाइप के आयन जो है एग्जिस्ट करते हैं। तो the answer is at pH four. जब पीएच चार होता है तो उस केस में जो क्रोमेट है और डाइक्रोमेट है they are in equilibrium with each other. तो ये जो पीएच की वैल्यू है ये याद रखनी है कि किस पीएच पे the chromate and dichromate ions are in equilibrium. तो इक्विलिब्रियम जो होता है वो अटेन होता है at the pH of four. Next देखो एक पॉइंट आता है कि हमारे पास के एम एन ओ फोर और k2cr2o7, these both two are strong oxidising agent, दोनों ही ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, मगर इन दोनों में से जो बेटर ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है वो कौन सा कंपाउंड है जो कि बेटर ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। अब देखो जो के एम एन ओ फोर है उसका एस आर पी 1.51 है और जो k2cr2o7 है उसका एस आर पी 1.33 वोल्ट है। अब देखो जिसका एस आर पी ज्यादा वो सबसे पहले रिड्यूस हो जाएगा और जो सबसे पहले रिड्यूस हो जाएगा वो दूसरे को उतना ही जल्दी ऑक्सीडाइज कर देगा।
तो KMnO4 जो है, क्योंकि इसका एसआरपी ज्यादा है तो ये सबसे पहले रिड्यूस हो जाएगा, और अगर सबसे पहले रिड्यूस हो गया तो सबसे पहले क्या कर देगा, दूसरों को ऑक्सीडाइज कर देगा। तो यहाँ से हम पता लगा सकते हैं जो KMnO4 है, KMnO4 is a better oxidising agent as compare to the K2Cr2O7। ठीक है, नेक्स्ट आते हैं हम oxidising action of K2Cr2O7। तो अगर आपने KMnO4 के ऑक्सीडाइजिंग एक्शन पढ़े हुए हैं तो सिमिलर ही ऑक्सीडाइजिंग एक्शंस हैं। KMnO4 में बेसिक मीडियम में अलग से ऑक्सीडाइजिंग एक्शन आए हुए थे, मगर यहाँ पर सिर्फ एसिडिक मीडियम के ऑक्सीडाइजिंग एक्शंस हैं। तो सेम सिमिलर वही रिएक्शंस हैं जो ऑक्सीडाइजिंग एक्शंस की हैं। इसके लिए आपको सबसे पहले जो एसिडिक और बेसिक मीडियम में बैलेंसिंग के रूल्स हैं बाय आयन इलेक्ट्रॉन मेथड, वो पता होने चाहिए। बिना उसके जो क्वेश्चन है वो आगे नहीं बनेगा। तो सबसे पहले आप जो एसिडिक और बेसिक मीडियम में अगर आपको नहीं आते हैं बैलेंसिंग करने के रूल्स, तो आप वो सीख लो। वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो देखो, सबसे पहले एसिडिक मीडियम में जो डाइक्रोमेट आयन है, dichromate ion converts to Cr three plus ion, ठीक है। और कलर चेंज याद रखना है हमें, बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे कई बार क्वेश्चन आया हुआ है। अभी जब हम previous year questions देखेंगे तो उसमें देखोगे आप कि कई बार ये क्वेश्चन पूछा गया है। एसिडिक मीडियम में जो ऑरेंज कलर है, it changes to the green colour of the Cr three plus, ठीक है। बैलेंस करेंगे इसे, कैसे बैलेंस करेंगे? देखो एसिडिक मीडियम में बैलेंसिंग के रूल्स याद है आपको, चलो बैलेंस करते हैं। यहाँ पर दो क्रोमियम है, यहाँ पर एक ही क्रोमियम है, यहाँ टू लगा दो, क्रोमियम बैलेंस। यहाँ पर सात ऑक्सीजन है, यहाँ पर एक भी ऑक्सीजन नहीं है, तो क्या करो, यहाँ पर सेवन एच टू ओ ऐड कर दो और उसके अपोजिट साइड में फोर्टीन एच प्लस ऐड कर दो। इतना करते के साथ ही जो रिएक्शन है वो बैलेंस हो गई, सारे कंपाउंड बैलेंस हो गए हैं। अब देखो चार्ज बैलेंस करते हैं, यहाँ पर टू माइनस और यहाँ फोर्टीन प्लस, तो टोटल इस तरफ बारह प्लस है और यहाँ पर थ्री टू सिक्स, सिक्स प्लस है, तो क्या करो यहाँ पर छह इलेक्ट्रॉन जोड़ दो। तो छह इलेक्ट्रॉन जोड़ने के साथ ही जो रिएक्शन है वो पूरी बैलेंस हो चुकी है। सो इस तरह से हमारे पास एक बैलेंस इक्वेशन आ जाती है। सो जब भी हमारे पास क्वेश्चन आएगा बैलेंसिंग का, तो एक रिएक्शन तो जिसमें से ये वाली जो है ये हमेशा ही फिक्स रहने वाली है, बाकी जो दूसरे कंपाउंड ऑक्सीडाइज हो रहे होंगे उनकी रिएक्शन चेंज होती रहेगी डिपेंडिंग ऑन द कंपाउंड। तो ये तो फिक्स है कि ये यही आएगा। इसके अलावा जो कलर है वो आपको याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। ऑरेंज से ग्रीन जा रहा होता है जब K2Cr2O7 अपना ऑक्सीडाइजिंग एक्शन परफॉर्म कर रहा होता है तो। इसके अलावा जो इक्विवेलेंट वेट है K2Cr2O7 का वो क्या होगा? अब देखो इक्विवेलेंट वेट का formula for compound of redox reaction क्या होता है, उसका मॉलिक्यूलर वेट, इसके अलावा उसमें कितने इलेक्ट्रॉन्स इन्वॉल्व हो रखे हैं रिएक्शन में, या बोल दें उसका एन फैक्टर।
K2Cr2O7 इसका इक्विवेलेंट, इसका जो मॉलिक्यूलर वेट होता है दैट इज 294। अभी हमने रिएक्शन को बैलेंस किया, इस रिएक्शन को बैलेंस करने पे बताओ कितने इलेक्ट्रॉन पार्टिसिपेट कर रहे हैं टोटल रिएक्शन में। So total we have 6 electron that is participating in the reaction. तो अगर 6 इलेक्ट्रॉन पार्टिसिपेट कर रहे हैं तो 294 को आप 6 से डिवाइड कर दो। जब 294 को आप 6 से डिवाइड करोगे तो उस समय आंसर आ जाएगा 49। सो 49 जो है it is the equivalent weight of K2Cr2O7। Similarly हमने जो KMnO4 है इसका काउंटर पार्ट KMnO4 के हमने इक्विवेलेंट वेट देखे थे। KMnO4 के इक्विवेलेंट वेट एसिडिक मीडियम में अलग होता था, बेसिक मीडियम में अलग होता था, न्यूट्रल और फेंटली अल्कलाइन मीडियम में अलग होता था। तो वो तीनों पार्ट जो है वीडियो में है, आप उसको देख सकते हो। So this is the equivalent weight of K, K2Cr2O7। देखो नेक्स्ट इसमें एक अलग सा पॉइंट आता है जो कि इंपॉर्टेंट एग्जाम में पूछा जा सकता है। अगर हम dichromate आयन को ट्रीट करें सल्फ्रिक एसिड से और सल्फ्रिक एसिड जो है वो कोल्ड हो, उस केस में हमारे पास जो कंपाउंड बनता है that is CrO3। सो अगर हम कोल्ड H2SO4 को यूज करते हैं तो कोल्ड H2SO4 जो है वो dichromate को CrO3 में कन्वर्ट करता है। अभी इस केस में देखो जो कलर चेंज है वो क्या होता है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। ऑरेंज कलर का होता ही है K2Cr2O7, हमें पता ही है। ऑरेंज कलर किसमें चेंज हो रहा है, रेड कलर में चेंज हो रहा है। जबकि देखो जो पहले वाला केस था, पहले वाले केस में क्या हो रहा था, हम कर रहे थे हॉट H2SO4 से। मैक्सिमम केस में हम यही वाली रिएक्शन यूज करेंगे जहां पर हम हॉट H2SO4 use करेंगे। अगर रिएक्शन में कुछ नहीं बोला हुआ है तो हॉट H2SO4 ही हम यूज कर रहे हैं। उस केस में क्या हो रहा था, ऑरेंज कलर ग्रीन कलर में कन्वर्ट हो रहा था। जो K2Cr2O7 है it is converting to the Cr3 plus ions. जबकि अगर हम यूज करेंगे कोल्ड H2SO4 तो कोल्ड H2SO4 के साथ जो dichromate आयन है it is converting to the CrO3, और उस केस में जो कलर चेंज है वो ऑरेंज से रेड जाएगा। This is important, तो आप ध्यान रखना इसे। नेक्स्ट पॉइंट आता है reaction विद हाइड्रोजन पेरोक्साइड। तो अगर हमारे पास potassium dichromate है और potassium dichromate हाइड्रोजन पेरोक्साइड से रिएक्शन करता है तो उस केस में क्या बनेगा। तो potassium dichromate reaction कर रहा है हाइड्रोजन पेरोक्साइड से इन एसिडिक मीडिया, तो उस केस में जो CrO5 है उसका डीप ब्लू कलर का सॉल्यूशन एक बन जाता है। तो ये रिएक्शन भी एग्जाम में आ रखी है, इसको आप ध्यान रखना कि what happens when K2Cr2O7 is treated with hydrogen peroxide, a deep blue colour solution of CrO5 is formed when Potassium dichromate is treated with hydrogen peroxide. अब इसका जो ब्लू कलर है, blue colour of the solution fade slowly. आप अगर इसको रख दोगे तो ब्लू कलर का जो सॉल्यूशन है वो धीरे धीरे अपना जो कलर है वो लूज करने लगेगा and it is due to the decomposition of the CrO5 to the Cr3 plus ion to liberate oxygen. अगर आप इसे रख दोगे तो खुद पे खुद ही टूट जाएगा Cr3 plus में with the liberation of the oxygen. तो इसीलिए ये रखने पे इसका जो डीप ब्लू कलर है वो चला जाता है क्योंकि ऑक्सीजन निकल जाता है उसमें से। सो इसका भी क्वेश्चन बन सकता है कि what happens to the colour of the CrO5 when it is put for left aside for some time. तो उस केस में it will liberate oxygen and lose its deep blue color. The color fades slowly. So this is important, the reaction of potassium dichromate with hydrogen peroxide. Next आते हैं oxidizing action of K2Cr2O7. Similar oxidizing actions हैं as KMnO4. So अगर आपको KMnO4 वाले oxidizing action याद है वो सेम सेम ही oxidizing action है। जो क्लोराइड है वो क्लोरीन गैस में कन्वर्ट हो जाएगा, आयोडाइड I to में कन्वर्ट हो जाएगा, ब्रोमाइड बी आर टू में कन्वर्ट हो जाएगा, sulphur dioxide SO four two minus में कन्वर्ट हो जाएगा, जो सल्फाइड है सल्फाइड जो है सल्फर में कन्वर्ट हो जाएगा, सल्फर सोल बन जाएगा इसका। सल्फाइट जो है वो सल्फेट में कन्वर्ट हो जाएगा, नाइट्राइट जो है वो नाइट्रेट में कन्वर्ट हो जाएगा, ऑक्सलेट जो है it get converted to carbon dioxide, जो थायोसल्फेट है थायोसल्फेट सल्फेट में कन्वर्ट हो जाएगा, जो मेटाबाइसल्फाइट है मेटाबाइसल्फाइट भी सल्फेट में कन्वर्ट हो जाएगा। इसके अलावा Fe two plus, Fe three plus में ऑक्सीडाइज हो जाएगा, S N two plus, S N four plus में ऑक्सीडाइज हो जाएगा। तो ये सारे के सारे जो हैं they all are getting oxidise by the K2Cr2O7. तो ये जो है ये K2Cr2O7 के oxidising एक्शंस हैं। बहुत ही सिंपल है, कौन किसमें कन्वर्ट हो रहा है जस्ट ये याद रखना है आपको। बैलेंसिंग आपको आती ही है एसिडिक मीडियम में, जस्ट फिर सिंपल सॉल्व करना बाकी रहेगा। एक क्वेश्चन हम देख लेते हैं इसके ऊपर। लाइक एग्जाम में हमें क्वेश्चन आया कि we have Cr2O7 two minus and it is reacting with, like हम एग्जांपल ले लेते हैं थायोसल्फेट का ले लेते हैं, H two O three two minus and it is happening in acidic media. तो हमसे पूछा है कि क्या बनेगा, इसके लिए एक बैलेंस्ड इक्वेशन लिखो। तो देखो हमें ये पता होना चाहिए कि जो dichromate आयन है वो एसिडिक मीडियम में किसमें कन्वर्ट होता है, इसके अलावा जो थायोसल्फेट है वो किसमें कन्वर्ट होता है। तो उसके लिए आपको ये जो पॉइंट्स हैं ये सारे पॉइंट्स लर्न होने चाहिए। इसके अलावा एसिडिक मीडियम में जो कन्वर्जन है k2Cr2O7 की वो आपको बताई है, वो भी आपको पता होनी चाहिए कि ये किसमें कन्वर्ट होता है। अब देखो तो अगर बात करें कन्वर्जन की, तो जो C R two seven two minus है, ये कन्वर्ट होता है सी आर थ्री प्लस में, और जो एच टू ओ थ्री है, ये कन्वर्ट होता है S O four two minus में। यहाँ पर इसका ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस सिक्स है, प्लस सिक्स से प्लस थ्री जा रहा है, तो क्या हो रहा है यहाँ पर? रिडक्शन, और यहाँ पर क्या हो रहा होगा? ऑक्सीडेशन, रिडॉक्स रिएक्शन बन गई। चलो इसको बैलेंस करते हैं। तो सबसे पहले ऑक्सीडेशन हाफ रिएक्शन, तो जो H two O three two minus है, ये कन्वर्ट हो रहा है S O four two minus में। अब देखो यहां पर सल्फर दो है, यहां सल्फर एक है, तो क्या करो यहां पर दो लगा दो, सल्फर बैलेंस। अब देखो ऑक्सीजन, ऑक्सीजन यहां पर फोर टू जा एट, एट ऑक्सीजन हो गया, यहां पर थ्री ऑक्सीजन है, तो क्या करो यहां पर मीडियम कौन सा चल रहा है, एसिडिक मीडियम चल रहा है, तो एसिडिक मीडियम में जहां पर ऑक्सीजन कम होता है उस तरफ उतने ही वाटर मॉलिक्यूल लगा दिए जाते हैं। यहाँ पर तीन ऑक्सीजन था और यहाँ पर आठ था, पांच का डिफरेंस था, तो यहाँ पर मैंने फाइव एच टू लगा दिया और उसके अपोजिट साइड में टेन एच प्लस लगा दो। अब देखो बैलेंस हो चुका है, दो सल्फर, दो सल्फर, पांच ऑक्सीजन यहां से, तीन ऑक्सीजन यहां से, आठ ऑक्सीजन हो गया, फोर टू एट, आठ ऑक्सीजन यहां से, दस हाइड्रोजन और दस हाइड्रोजन, बैलेंस हो चुका है रिएक्शन। चलो चार्ज बैलेंस करते हैं, यहां से टू माइनस और यहां से देखो टू टू जा फोर, तो फोर माइनस तो ये रहा और टेन प्लस इसके पास है, तो फोर माइनस और टेन प्लस टोटल यहां पर कितना है, सिक्स का प्लस चार्ज है। जबकि यहां पर आप देखो तो टू का माइनस है। अब देखो इन दोनों को बैलेंस करना है चार्ज को, तो क्या किया जाए, यहां पर अगर हम एट इलेक्ट्रॉन ऐड कर दें तो एट इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन आएगा तो माइनस लेके आएगा, तो सिक्स प्लस पहले से ही था, एट मैंने माइनस का जोड़ दिया, तो कितना हो गया यहां पर, यस माइनस टू, इस तरफ तो माइनस टू पहले से ही है, तो ये हो गया हमारे पास ओ एच आर बैलेंस। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं हम जो रिडक्शन हाफ रिएक्शन है उसको बैलेंस करते हैं। तो ये हमने पहले ही बैलेंस कर रखा है, जो C R two O seven two minus है, in acidic medium it get converted to C R three plus, और ऑक्सीजन यहाँ सात है, यहाँ पर एक भी नहीं है, तो क्या करो पहले क्रोमियम बैलेंस कर लेते हैं, क्रोमियम दो है यहाँ पर, तो यहाँ दो लगा दो, हो गया बैलेंस। यहाँ पर सात ऑक्सीजन, तो क्या करो यहाँ पर सेवन एच टू ओ और यहाँ पर लगा दो फोर्टीन एच प्लस। इलेक्ट्रॉन बैलेंस करेंगे, यहाँ पर टू माइनस और फोर्टीन प्लस, टोटल बारह प्लस है यहाँ पर, और यहाँ पर छह प्लस ही है, तो क्या करो यहाँ पर छह इलेक्ट्रॉन लगा दो। इतना करते के साथ ही जो आर एच आर है हमारी, आर एच आर बैलेंस हो गई। अब हमें दोनों रिएक्शन को ऐड करना है। ऐड करने के लिए क्या करना पड़ता है, इलेक्ट्रॉन हमें इक्वल करने पड़ते हैं। अब देखो इलेक्ट्रॉन कैसे इक्वल किए जाएं, अगर मैं इस वाली रिएक्शन को फोर से इंटू कर दूं और इस वाली रिएक्शन को थ्री से इंटू कर दूं, तो इंटू करने के बाद जो इलेक्ट्रॉन है एट थ्री जा ट्वेंटी फोर और सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, चौबीस से पहुंच जाएंगे इलेक्ट्रॉन। तो चलो मैं इन्हें मल्टीप्लाई करके दोबारा से लिख लेता हूं, आप भी इसे कॉपी में सॉल्व करते रहो। सो ये हमने बैलेंस करके लिख लिया है। अब देखो जो जिससे कट रहा है उसको काटो। चौबीस इलेक्ट्रॉन से चौबीस इलेक्ट्रॉन कट गए, यहाँ पंद्रह एच टू ओ है, यहाँ पर ट्वेंटी एट एच टू ओ है। तो जब इसको आप काटोगे तो यहाँ पर बचेगा थर्टीन एच टू ओ, यहाँ पर थर्टी एच प्लस है या फिफ्टी सिक्स है, तो काटोगे तो यहाँ बचेगा ट्वेंटी सिक्स एच प्लस, और तो कुछ कट नहीं रहा, जो बच गया उसे आप लिख लो। तो finally we have left with four C R two O seven two minus plus three H two O three two minus plus twenty six H plus. ये हो गया हमारे पास रिएक्टेंट साइड में। देखो और तो कुछ नहीं बचा। प्रोडक्ट साइड में क्या आया हमारे पास, eight C R three plus plus six S O four two minus plus thirteen H two O. So ये हमारे पास एक आगे बैलेंस्ड इक्वेशन। तो चलो चेक करते हैं कि बैलेंस हुई है नहीं हुई है। फोर टू जा एट, एट क्रोमियम यहां पर है, एट क्रोमियम यहां पर है, सल्फर तीन दूनी छह, यहां पर भी छह सल्फर है। हाइड्रोजन देखते हैं, छब्बीस हाइड्रोजन यहां पर है और छब्बीस हाइड्रोजन यहां पर भी है। अब चलो ऑक्सीजन देखते हैं, ट्वेंटी एट ऑक्सीजन इसके पास है, नाइन ऑक्सीजन यहां पर है, तो टोटल ऑक्सीजन जो हो गया हमारे पास that is thirty seven. यहां पर देखो ट्वेंटी फोर ऑक्सीजन इसके पास है और थर्टीन ऑक्सीजन इसके पास है, दोनों को ऐड करोगे तो पहुंच जाएगा थर्टी सेवन। तो सब बैलेंस है। चलो चार्ज देखते हैं। तो चार्ज में एट माइनस का चार्ज इसके पास है, सिक्स माइनस का चार्ज इसके पास है और इसके पास ट्वेंटी सिक्स प्लस है। तीनों को अगर आप ऐड करोगे तो जो टोटल चार्ज आएगा that is twelve plus. यहां पर देखो eight three twenty four, twenty four plus का चार्ज है इसके पास और सिक्स टू ट्वेल्व माइनस बारह का चार्ज है। दोनों को ऐड करोगे तो प्लस का बारह आ जाएगा, तो प्लस का बारह चार्ज प्लस का बारह चार्ज, तो वो बैलेंस हो चुका है। इस तरह से बैलेंस किया जाता है। एग्जाम में जो क्वेश्चन आएगा आपको रिएक्शन जो है वो इस टाइप से दे रखी होगी, आपको पता होना चाहिए कि कौन किसमें कन्वर्ट होता है। उसके बाद तो सिंपल क्या करना है, बैलेंस करना है। This is how you solve the question when it is comes to balancing of a equation that is related with the oxidizing action of the K2Cr2O7. Next है स्ट्रक्चर ऑफ k2Cr2O7। जो k2Cr2O7 है उसका जो स्ट्रक्चर है वो टेट्राहेड्रल होता है। तो सबसे पहले इसका स्ट्रक्चर k2Cr2O7, तो यहाँ पर दो टेट्राहेड्रल मिले हुए होते हैं और ये हमारे पास जो क्रोमेट है, क्रोमेट का स्ट्रक्चर है that is C R O four two minus.
तो यहाँ पर इस तरह का स्ट्रक्चर होता है इसका। ये जो एंगल होता है एंगल इज 126 डिग्री। अब देखो इसमें जो एक खास इंपॉर्टेंट बात है वो क्या है कि ये जो बॉन्ड है ये सब तो डबल बॉन्ड है, ये भी डबल बॉन्ड है और ये सिंगल बॉन्ड है। इसमें क्या होता है कि ये वाले क्रोमियम और ऑक्सीजन के बॉन्ड, ये वाले क्रोमियम और ऑक्सीजन के बॉन्ड, ये जो बॉन्ड हैं they are of equal length. यहां पर मैंने लिखा है ये वाले जो क्रोमियम ऑक्सीजन के बॉन्ड है ये इक्वल लेंथ के होते हैं, जबकि ये वाला जो बॉन्ड है दिस वन, ये वाला बॉन्ड क्रोमियम ऑक्सीजन का, ये जो है ये स्लाइटली लॉन्गर होते हैं। ये वाले बॉन्ड जो हैं जहां पर मैंने इक्वल लिखा है ये वाले दिस साइड, ये जो है ये बॉन्ड स्लाइटली शॉर्टर होते हैं, ये बॉन्ड जो होते हैं ये शॉर्टर होते हैं। तो ऐसा क्यों होता है, चलो इसका रीजन देखते हैं। तो देखो होता क्या है कि जो हमारे पास क्रोमियम है, ये जो तीन ऑक्सीजन इससे अटैच हैं, ऐसे यहां पर क्रोमियम था, इससे भी तीन ऑक्सीजन अटैच थे, बीच वाला भी छोड़ रहे हैं। तो इसमें होता क्या है कि रेजोनेंस चलता है इसमें। तो रेजोनेंस जो है यहां पर क्या होगा कि ये अपना एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन इसको दे देगा, जब इसने अपना एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन इसको दिया तो जो स्ट्रक्चर है कुछ इस टाइप का बन जाएगा। सी आर डबल बॉन्ड यहाँ वैसे रहा, माइनस यहाँ पर शिफ्ट कर गया और यहाँ पर डबल बॉन्ड आ गया। फिर ये वाला इधर मूव करेगा तो नेक्स्ट जो बन जाएगा स्ट्रक्चर वो कैसा बन जाएगा, माइनस ऊपर शिफ्ट कर गया ये और ये वैसा ही रहा। तो देखो एक के तीन रेजोनेंस बने, तो ऐसे ही तीन रेजोनेंस इसके बनेंगे, तो टोटल हमारे पास छह रेजोनेंस बनते हैं। तो एक बात तो ये ध्यान रखनी है कि K2cr2O7 के कितने रेजोनेंस बनते हैं, so we have six resonance of k2cr2o7। अब देखो इन वाले बॉन्ड्स में अगर रेजोनेंस हो रहा है, इस वाले बॉन्ड में, इस वाले बॉन्ड में और इस वाले बॉन्ड में, इसमें, इसमें और इसमें, इन तीनों में क्या हो रहा है, रेजोनेंस हो रहा है। जबकि जो बॉन्ड बीच में लगा हुआ है उसमें रेजोनेंस नहीं होगा। तो जब इन तीन बॉन्ड में रेजोनेंस हो रहा है, इन तीन बॉन्ड में रेजोनेंस हो रहा है, तो इनकी जो बॉन्ड लेंथ होती है, बॉन्ड लेंथ क्या हो जाती है, बॉन्ड लेंथ बिकम्स इक्वल। तो जब बॉन्ड लेंथ इक्वल हो जाती है तो उस केस में छह बॉन्ड जो हैं दे आर ऑफ इक्वल लेंथ। तो क्वेश्चन आता है कि in dichromate how many bonds are of equal length, कितने बॉन्ड जो हैं वो इक्वल लेंथ के होते हैं। तो आंसर क्या करोगे आप, यस सिक्स। छह बॉन्ड जो होते हैं क्रोमियम और ऑक्सीजन के बीच में, उनकी जो बॉन्ड लेंथ होती है क्या होती है, इक्वल इक्वल होती है। इसके अलावा जो दो बॉन्ड होते हैं क्रोमियम और ऑक्सीजन के बीच में वो स्लाइटली वो स्लाइटली लॉन्गर होते हैं। क्यों? क्योंकि देखो इसमें रेजोनेंस हो नहीं रहा है, तो जब रेजोनेंस नहीं हो रहा तो ये क्या है, दे आर सिंपली एक सिंगल बॉन्ड, जबकि इसमें क्या हो रहा है, रेजोनेंस हो जा रहा है, तो ये पार्शियल डबल बॉन्ड में चले जा रहे हैं। तो जब पार्शियल डबल बॉन्ड में चले जा रहे हैं तो हमें पता है कि जैसे जैसे नंबर ऑफ बॉन्ड ऑर्डर बढ़ता है वैसे वैसे जो बॉन्ड लेंथ है वो छोटी होती जाती है। तो इसीलिए ये वाला जो बॉन्ड है ये स्लाइटली लॉन्गर होता है और जो ये वाले बॉन्ड है दे आर स्लाइटली शॉर्टर। ठीक है, तो ये बात आपको ध्यान रखनी है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। नेक्स्ट एक आता है colour of K2cr2O7। अब देखो जो के एम एन ओ फोर का क्वेश्चन किया था हमने, के एम एन ओ फोर के क्वेश्चन में भी देखा था हमने, सेम लॉजिक यहाँ पर भी है। तो अगर आप इसका ऑक्सीडेशन नंबर निकालोगे, क्रोमियम जो है वो प्लस सिक्स स्टेट में है, और अगर आप क्रोमियम का कॉन्फ़िगरेशन लिखोगे तो क्रोमियम का जो कॉन्फ़िगरेशन है it is written like this, four S two, sorry, four S one three D five, और वो क्या एब्सॉर्प्शन होता है ये। तो ये है हमारे पास क्रोमियम का कॉन्फ़िगरेशन। अब देखो ये प्लस सिक्स ऑक्सीडेशन स्टेट में, इसका मतलब क्या है, इससे अपने छह के छह इलेक्ट्रॉन लूज कर रखे हैं, तो छह के छह इलेक्ट्रॉन लूज कर रखे मीन्स जो क्रोमियम सिक्स प्लस है वो कैसा है, वो सिर्फ ऐसा है, उसके डी में कोई इलेक्ट्रॉन नहीं है। तो जब डी में इलेक्ट्रॉन ही नहीं है तो डी डी ट्रांजिशन नहीं होगा, और अगर डी डी ट्रांजिशन नहीं होगा तो हाउ कलर इज पॉसिबल। अब देखो होता क्या है यहाँ पर, जो क्रोमियम है उसके साथ में अटैच कौन है, यस ऑक्सीजन, और ऑक्सीजन के पास क्या है, लोन पेयर्स हैं। तो ऑक्सीजन करता क्या है कि अपने लोन पेयर जो है वो क्रोमियम को ट्रांसफर कर देता है। तो जब ऑक्सीजन ने अपने लोन पेयर क्रोमियम को ट्रांसफर कर दिए, उस केस में क्रोमियम के डी में क्या हो गया, डी में अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन आ जाएँगे। तो जब डी में अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन आ गए मीन जो क्रोमियम है वो प्लस सिक्स से मोमेंटरीली कुछ समय के लिए प्लस फाइव की स्टेट में चला जाता है, क्योंकि उसे इलेक्ट्रॉन किसने दे दिया है, उसे इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन ने दे दिया है, जिसकी वजह से उसमें डी डी ट्रांजिशन पॉसिबल हो जाता है। तो जब डी डी ट्रांजिशन पॉसिबल हो जाएगा उस केस में जो कंपाउंड है कैसा हो जाएगा, कलरफुल हो जाएगा। इसी वजह से जो क्रो-, अ, Potassium Dichromate है, Potassium Dichromate का कलर आता है, क्यों, because the oxygen transfer its lone pair of electron to the chromium and in that way DD transition is possible in k2cr2o7 और we can say the chromium. So इसमें क्या हो रहा है, लाइगेंड जो है वो मेटल को इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर कर रहा है। जो लाइगेंड है it is transferring electron to the metal. तो लाइगेंड मेटल ट्रांसफर की वजह से जो कलर है k2cr2o7 का वो आता है। सेम लॉजिक सेम रीजन जो है वो के एम एन ओ फोर का भी है। जो के एम एन ओ फोर वाला वीडियो है आप उसमें देख सकते हो, उसे उसमें समझाया है इसी सेम टॉपिक को।
ये क्वेश्चन जो है, जो KMnO4 वाला है, KMnO4 वाला क्वेश्चन दो बार जेईई में आ चुका है। ये वाला क्वेश्चन तो नहीं आया हुआ है, this can also be asked, same logic है, सेम रीजन है। Now will see some previous years question that is asked in various entrances. तो सबसे पहला क्वेश्चन है K2Cr2O7 on heating with aqueous NaOH। अगर हम K2Cr2O7 को एक्वस NaOH से हीट करते हैं तो क्या होगा? अब देखो K2Cr2O7 we can write it as Cr2O7 2 minus, और हम इसमें क्या डाल रहे हैं? बेस डाल रहे हैं, OH डाल रहे हैं। अब देखो बेस डालने पे जो डाइक्रोमेट है किसमें कन्वर्ट होता है, देखा हमने ऊपर, बेस डालने पे जो डाइक्रोमेट है it get convert to dichromate that is CrO4 2 minus. So answer क्या हो जाएगा? CrO4 2 minus, और answer can be given like this K2CrO4। ठीक है, कलर चेंज क्या होगा? Yes, colour change is orange to yellow हो जाएगा। ठीक है, दूसरा आता है acidified K2Cr2O7 solution turns green. कैसा कलर हो जा रहा है? ग्रीन कलर हो जा रहा है। When Na2SO3 is added to it, this is due to the formation of. अब देखो क्या बोल रहा है ये कि हमारे पास Cr2O7 2 minus है, इसमें हम क्या ऐड कर रहे हैं? SO3 2 minus add कर रहे हैं। ठीक है, और जो सॉल्यूशन का कलर है वो ग्रीन हो जा रहा है। अब देखो एसिडिक मीडियम में ग्रीन, देखो पहली बात तो अगर आपको पता है ग्रीन कलर जो है किसका होता है, तो ग्रीन कलर जो है किसका होता है? Yes, it is of Cr3 plus. जो Cr3 plus है वो ग्रीन कलर का होता है। मीन्स जो डाइक्रोमेट है ये अपनी प्लस सिक्स की स्टेट से कहां चला गया? प्लस थ्री में चला गया। क्यों? क्योंकि सल्फेट ने खुद को क्या कर लिया? ऑक्सीडाइज कर लिया, और जो डाइक्रोमेट है वो क्या हो गया? रिड्यूस हो गया Cr3 plus में। अब आप इन चारों में देख लो Cr3 plus की स्टेट कहां पर आ रही है। यहां पर 2 नहीं है, ये 2 गलती से लिख दिया है। It is just CrSO3 thrice. तो देखो इसमें आप चेक करोगे प्लस थ्री की स्टेट कहां आ रही है, तो आंसर क्या हो जाएगा इसका? ए हो जाएगा। प्लस थ्री की स्टेट कहां पर आ रही है? ए में आ रही है। ठीक है, तो सिंपल है, ग्रीन कलर का सॉल्यूशन बन रहा है तो ग्रीन कलर क्रोमियम में प्लस थ्री की स्टेट में है, तो चारों में चेक कर लो कि प्लस थ्री की स्टेट कहां बन रही है। जहां प्लस थ्री की स्टेट बन रही होगी वही हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगर लाइक सपोज करो ऑप्शन जो है वो इस तरह का भी होता, लाइक यहां पर अगर 2 लगा ही रखा होता, ठीक है, इस तरह का कंपाउंड होता, तो देखो जब भी यहां पर कंपाउंड बनता है तो वो क्या बनेगा? वो सल्फेट की फॉर्म में बनेगा। जो सल्फाइड था वो कन्वर्ट हो जाएगा सल्फेट में, सल्फेट की फॉर्म में कंपाउंड बनेगा, तो कंपाउंड जो है वो इस तरह का बनेगा CrSO4, और यहां पर जो स्टेट हो जाएगी इसकी ये हो जाएगा ऐसा थ्राइस करके। ठीक है, इस तरह का कंपाउंड बनेगा।
सो अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री। तो क्वेश्चन नंबर थ्री जो है ये A P M T two thousand twelve में आया था और क्वेश्चन पूछता है which one of the following is not true, इनमें से कौन सा सही नहीं है। सबसे पहला है on passing H two S through acidified K two C R two seven. अगर हम एच टू एस को पास करते हैं K2cr2O7 से तो मिल्की कलर इज ऑब्जर्व, सही बात है, एक मिल्की कलर का सॉल्यूशन बन जाता है। दूसरा बोला है sodium dichromate is preferred over potassium dichromate in volumetric analysis. So आपने अपने स्कूल में भी देखा होगा, तो जब अपने स्कूल में वॉल्यूमेट्रिक एनालिसिस करते हो तो आप क्या यूज करते हो, सोडियम dichromate यूज करते हो या Potassium Dichromate यूज करते हो? इस कॉमन सी बात है, हम यूज करते हैं किसका, हम यूज करते हैं Potassium Dichromate का, सोडियम dichromate का यूज नहीं किया जाता है। क्यों नहीं किया जाता है, इसका भी रीजन है, उसका लॉजिक आप जान लो। जो सोडियम dichromate है, sodium dichromate is deliquescent. Deliquescent का मतलब क्या होता है कि ये वाटर को एब्जॉर्ब कर लेता है। सो जब ये वाटर को एब्जॉर्ब कर लेगा तो जो कंसेंट्रेशन है या जो मोलैरिटी वगैरह हम निकालेंगे वो प्रॉपर नहीं आ पाएगी, या जो हम टाइट्रेशन करेंगे वो प्रॉपर नहीं आ पाएगा, उसकी वैल्यूज में थोड़ा सा चेंज आ जाएगा। इसीलिए हम यूज करते हैं K2Cr2O7 का, ये वाटर को एब्जॉर्ब नहीं करता है, इसीलिए वॉल्यूमेट्रिक एनालिसिस में K2Cr2O7 is preferred, not Na2Cr2O7. So जो स्टेटमेंट नंबर बी है ये गलत है और हमारा आंसर भी क्या है, हमारा आंसर भी यही है। इसके अलावा K2Cr2O7 in acidic medium is orange, बिल्कुल सही बात है। K2Cr2O7 जो है एसिडिक मीडियम में ऑरेंज कलर का होता है। इसके अलावा K2Cr2O7 solution becomes yellow on increasing the pH beyond 7। Yes, basic medium जब चला जाएगा, 7 से ज्यादा पीएच हो जाएगा तो क्या होगा, बेसिक मीडियम चला जाएगा, और बेसिक मीडियम में जो K2Cr2O7 है उसका कलर कैसा होता है, येलो होता है। तो ये बात भी सही है। तो जो स्टेटमेंट बी है वो गलत है और वही हमारा आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि when SO2 is passed through acidified K2Cr2O7 then which of the following statement is correct. इसमें से बतानी है सही स्टेटमेंट। तो देखो, जब SO2 को पास करेंगे Cr2O7 2 minus से, तो ये Cr3 plus में कन्वर्ट हो जाएगा और क्या बन जाएगा, SO4 2 minus बन जाएगा। कलर कैसा होता है इसका, ग्रीन होता है, ठीक है। तो सबसे पहले स्टेटमेंट बोला है SO2 is reduce, बिल्कुल गलत बात है, SO2 का ऑक्सीडेशन होता है। इसके अलावा green chromium sulphate is formed, ये बिल्कुल सही बात है। क्या बना है देखो, ग्रीन कलर का Cr3 plus का कंपाउंड बना है। इसे आप पूरा लिखोगे तो ये इस तरह से लिखाता है, Cr2 sulphate की वैलेंसी और SO4 3 chromium की वैलेंसी। तो ये हमारा आंसर यही वाला है, ठीक है। इसके अलावा थर्ड भी पढ़ लेते हैं, सॉल्यूशन टर्न्स ब्लू बिल्कुल गलत बात है। इसके अलावा the solution is डीकलराइज, ये तो बहुत ही गलत बात है। तो इसमें से जो आंसर हुआ, आंसर क्या हुआ, बी, ग्रीन कलर का सॉल्यूशन बनता है, ठीक है। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन जो है ये एएफएमसी में आया हुआ है, एम्फोटेरिक ऑक्साइड ऑफ क्रोमियम। जो क्रोमियम है उसका एम्फोटेरिक ऑक्साइड कौन सा है? अब देखो एम्फोटेरिक ऑक्साइड वो होता है which can react with acid as well as base, जो दोनों के साथ रिएक्ट कर सकता है उसे कहते हैं एम्फोटेरिक ऑक्साइड। सो क्रोमियम का जो एम्फोटेरिक ऑक्साइड है that is Cr2O3। तो ये जो ऑक्साइड है क्रोमियम का, ये कैसा होता है, ये एम्फोटेरिक होता है। बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है, ठीक है। इसके अलावा लगे हाथों जो मैग्नीज होता है, मैग्नीज का जो एम्फोटेरिक ऑक्साइड होता है वो होता है MnO2। तो क्रोमियम और मैग्नीज के एम्फोटेरिक ऑक्साइड जो है याद रखने हैं। इसके अलावा जैसे V2O5 हो गया, ये भी एम्फोटेरिक होता है। तो खासकर क्रोमियम और मैग्नीज, इनके तो एम्फोटेरिक ऑक्साइड याद रखने हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन 6, सेम टाइप का क्वेश्चन हमने KMnO4 के लिए भी किया हुआ है। सो ये क्वेश्चन आप खुद आंसर करेंगे कमेंट सेक्शन में। So this is about the preparation properties and the previous year questions regarding the topic of the k2cr2o7। बहुत छोटा सा टॉपिक है, बहुत आसान सा टॉपिक है। अगर आपने KMnO4 पढ़ा हुआ है तो ये आपको एकदम हल्का टॉपिक लगेगा। सो बच्चों पढ़ते रहो इसी तरह से, नोट्स बना लेना, बिना नोट्स के समझ नहीं आएगा। इसके अलावा जो कलर वाला पार्ट है, कलर वाला पार्ट जो है इसमें बहुत इंपॉर्टेंट है। धीरे धीरे प्रैक्टिस करोगे आप तो आपको याद हो जाएंगे किसका जो आयंस का कलर है वो क्या होता है। सो पढ़ते रहो आप। सो मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.